मेश राश मेश राशी के लिए आज सितारे बताते हैं कि आपको आज कार्यक्षेत्र में सतर्कता पूर्वक अपना काम करना चाहिए आपको आज दूसरों की बातों में आकर कोई भी काम करने से बचना चाहिए और अपनी बुद्धी का प्रयोग करना चाहिए नहीं तो नुकसान हो सकता है ससुराल पक्ष से आपको आज लाभ मिल सकता है वैवाहिक जीवन के मामले में दिन आपका अनुकूल रहेगा आज भगवान विश्णु को तुलसी की मंजरी अर्पित करेंगे तो आपका दिन और भी ज्यादा बहतर होगा शुभरंग होगा ग्रे और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 83 प्रतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है व्रिशब राश्य के जातक आज पारिवारिक जीवन में आपसी तालमेल बनाए रख पाएंगे परिवार में और समाज में आपका प्रभाव बढ़ेगा आपके काम की कार्यक शेत्र में आज प्रशंसा होगी अगर आप आज कोई नया काम शुरू करने की सोच रहे हैं तो उसके लिए दिन अच्छा रहेगा सरकारी नौकरी से जुड़े लोगों को आज लाब मिलेगा कुछ नई जिम्मेदारी भी मिल सकती है आज गाय को हरा चारा खिलाएं दुर्गा चालीसा का पाठ करेंगे तो आपका दिन और भी ज्यादा बहतर होगा शुभरंग होगा लाल और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 80 प्रतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है मिथुन राश्य मिथुन राश्य के लिए आज सितारे बताते हैं कि आपको आज कामकाज और कारोबार में लगन पूर्वक काम पर ध्यान देना होगा जीवन साथी का सहयोग बना रहेगा जीवन साथी की सफलता और सहयोग से आपको खुशी मिलेगी आज शाम के समय आप अपने परिवार के छोटे बच्चों के साथ मौज मस्ती और मनोरंजन करेंगे छात्रों को मन पर नियंतरन रखना होगा और पढ़ाई पर ध्यान देने की जरूरत है आज गणेश जी को लड़ू का भोग लगाएंगे तो आपका दिन और भी ज्यादा बहतर होगा शुभरंग होगा आसमानी और भाग्य का मीटर आपको नमबर दे रहा है तिरासी प्रतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है करकराशी के लिए आज सितारे बताते हैं कि आज आप पर काम का दबाव अधिक रहेगा इसलिए आप आज धकान महसूस कर सकते हैं आपको आज पिता के साथ तालमेल बना कर रखना होगा इससे आपको आज उनका सहयोग मिलेगा और उनके सहयोग से आपकी किसी समस्या का आज समाधान होगा. अगर आप धन का निवेश करना चाह रहे हैं, तो इसके लिए भी दिन अच्छा है. आज सूर्य 40 का पाठ करते हैं तो, आपका दिन और भी ज्यादा बहतर होगा. शुभरंग होगा बादामी, और भाग्य का व्रिद्ध संदेश लेकर आया है. आपने किसी को पैसा उधार या कर्ज दिया है, तो आपको आपका पैसा वापस मिल सकता है. ससुराल पक्ष से भी लाभ और सम्मान की प्राप्ती हो रही है. मित्रों और परिचितों से मिलने का संयोग भी बनेगा. आपके आज मन पसंद भोजन मिलने का योग बन रहा है. आज भगवान विश्णु के मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जब करेंगे तो आपका दिन और भी ज्यादा बहेतर होगा. शुब रंग होगा हरा और भाग्य का मीटर. आपको नंबर दे रहा है. 75 प्रतिशत उत्तम भाग्य आ आपके साथ बना हुआ है. कन्या राश्य कन्या राश्य के लिए आज गुरुवार का दिन लक्ष्मी नारायन योग से लाभकारी रहेगा. आपको आज कार्यक्षेत्र में कुछ महत्वपूर्ण जिम्मेदारी मिल सकती है. आपको आज परिवार के सदस्यों से भी पूरा स चालीसा का पाठ करेंगे तो आपका दिन और भी ज्यादा बहतर होगा. शुभरंग होगा नारंगी और भाग्य का मीटर. आपको नंबर दे रहा है. 66% मध्यम भाग्य. आपके साथ बना हुआ है. तुला राश्य. तुला राश्य के लिए आज सितारे बताते हैं कि आज कि पर महरबान है. आज आप जिस भी कार्य में हाथ डालेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी. आज आप अपने बिजनेस और काम में परिवार के सदस्यों से सहीयोग पाएंगे. शाम के समय आज आप अपने परिवार के सदस्यों के साथ देवदर्शन के लिए जा सकते हैं. लेकिन सेहत के मामले में आज आपको अपना ध्यान रखना होगा. आज गणेश जी को लड़ू का भोग लगाएंगे तो आपका दिन और भी ज्यादा बहतर होगा. शुभरंग होगा सफेद और भाग्य का मीठर. आपको नंबर दे रहा है. 68 प्रतिशत मध्यम भाग्य. आ आपकी माता को कोई शारीरिक समस्या चल रही थी, तो आज उनकी समस्या बढ़ सकती है. इनकी सेहत का आज ध्यान रखना होगा. वैसे आज आज आपको पिता की ओर से लाभ मिल सकता है. जो लोग घर से दूर हैं, आज उनको परिवार की याद सताएगी. आज माता लक्षम आपके साथ बना हुआ है धनुराश्य. धनुराश्य के लिए आज सितारे बताते हैं कि आज जल्द बाजी में कोई भी काम करने से बचें. आपको आज अपने पेंडिंग काम को पहले निपटाने का प्रयास करना चाहिए. नया काम शुरू करने के लिए दिन आपके मकर राशी के लिए आज सितारे बताते हैं कि ग्रहस्थ जीवन और दामपत्य जीवन में सुख शांति का आप आनंद लेंगे. परिजनों तथा घनिष्ठ मित्रों के साथ यात्रा का प्रसंग बन सकता है. विवाह योग्य जातकों के विवाह का संयोग बनेगा. स्वादि अच्छा रहेगा. आज माता सरस्वती की पूजा करेंगे तो आपका दिन और भी ज्यादा बहतर होगा. शुब रंग होगा बादामी और भाग्य का मीटर. आपको नंबर दे रहा है. 80% मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है. कुम्भ राश्य कुम्भ राश्य के प्रेम और आपसी तालमेल आज बना रहेगा. किसी मांगलिक कारेकरम में भाग लेने के लिए आपको बाहर जाना पड़ सकता है. आज हनुमान 40 का पाठ करते हैं तो आपका दिन और भी ज्यादा बहतर होगा. शुब रंग होगा सफेद और भाग्य का मीटर. आपको नंब कारात्मक विचारों से बचना होगा. आपको आज भावुकता से भी बचने की जरूरत है. नौकरी में उच्च अधिकारियों के साथ तालमेल बना कर रखें और कहां सुनी से बचें. संतान की समस्या आपको चिंतित करेगी. आज भगवान गणेश जी की पूजा करते हैं तो आपका दिन और भी ज्यादा बहतर होगा. शुभरंग होगा नारंगी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है. त्यान तैन प्रतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है. करे दो हो आपके साथ बना है. झाल झाल झाल